हलो फ्रेंट्स आजके इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने नोक्या C12 एंडुड वाइल फोन में आप जो है रिंग वाइब्रेशन सेटिंग को आप इनेबल कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह रिंग वाइब्रेशन सेटिंग इनेबल होने के बाद कादा इस सेटिंग कैसे काम करती है आज के इस वीडियो में आपको डीटेल में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए आपर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने मॉमाइल फोन मेकी setting page आपको open करना है, setting page open कर लिजे, setting page में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको option मिलेगा, accessibility, accessibility पर select करना है आपको, ठीक है, अब accessibility के इस page में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको option मिलेगा, vibration and haptic strength, ठीक है, इसे आपको select करना है, इसके बाद आपको अगले page में option मिलेगा ring vibration ठीक है ring vibration पर आपको इसे select करना है अब आपका ring vibration का page आजाएगा इसमें आपको first option select करना है on का on पर select किजिए तो on के सामने आले circle पर आपका tick mark लग जाएगा ठीक है इस तरीके से तो दोस्तों यहां पर जो है यह ring vibration setting कैसे काम करेगी enable होने के बाद यह मैं आपको बता देता हूँ तो जब भी आपके mobile phone पे कोई इंकमिंग कॉल आएगा ना तो आपका mobile phone vibrate करेगा ऐसा नहीं है कि सिर्फ vibrate करेगा जितनी देर तक आपका mobile phone ring करेगा उतनी देर तक आपका mobile phone vibrate करेगा ठीक है यह setting इनेबल करने से आपका mobile phone vibrate करता है ठीक है अब मैं आपको यह बता देता हूँ कि कैसे आप जो है यह ring vibration setting को अपने mobile phone में shortcut तरीके से कैसे ढूंड सकते हैं इसके लिए आपको अपने mobile phone का setting page open करना है ठीक है setting page में आपको सबसे ओपर यह option मिलेगा search setting, search setting पर आपको select करना है यहाँ पर आपको search bar में type करना है आपне a pen मिश्टिक करने है तो आपको नीचे यह option दिखाई नहीं देगा तो चղिए video को आगे continue करते हैं तो जब यह नीचे option show हो जाता है ring vibration इसे आपको select करना है इससे क्या होता है आपका mobile phone जो ना आपको direct इस setting page में लेकर आ जाता है और इस setting को highlight करता है तो यह shortcut तरीका इस setting को ढूंडने का